Hello dear students, this is your chemistry teacher doctor Abdul Wajid, assistant professor in chemistry. आज हम डिस्कस करेंगे Sant Gadge Baba Amravati University का नया क्वेश्चन पेपर पैटर्न जो 6 जून 2022 को ये जीआर रिलीज़ हुआ। क्योंकि ये जीआर के रिलीज़ होने के बाद कुछ बच्चे थोड़ा कन्फ्यूजन की स्टडी में है कि कैसा करना, कैसा पढ़ाई करना, वो एक दूसरे को कॉल कर रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो आज अपन डिस्कस करते हैं कि थोड़ा सा वो जीआर के अंदर जो जो मेन पॉइंट्स है, तीन मेन पॉइंट्स है उसके अंदर, उसको डिस्कस करके अपना कुछ कन्फ्यूजन दूर करने की कोशिश करते हैं। So you can subscribe to my channel Apna chemistry by Wajid sir.
Hello dear students, मैं हूं आप सब लोगों का chemistry teacher doctor Abdul Wajid, assistant professor in chemistry, department of chemistry, Shri Shivaji college of arts commerce and science, Akola.
अभी हाल ही में Sant Gadge Baba Amravati विद्यापीठ का एक नया जीआर आया है, जिसके अंदर समर 2022 मतलब जो नेक्स्ट एग्ज़ाम होने वाली है समर 2020 की, तो उसका Exam Pattern कैसा रहेगा उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट उसके अंदर बातें बताई गई हैं। तो ये जीआर आने के बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स के अंदर कुछ कन्फ्यूजन है, कुछ डाउट्स है, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि इसको कैसा सॉल्व करना आइदर और, क्योंकि इसके पहले भी एक जीआर आया था पिछले मंथ जिसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई गई थी। तो फाइनली अपने पास में ये जीआर है जिसके हिसाब से अपने को एग्ज़ाम का पेपर, क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है। तो उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें आज अपन डिस्कस करेंगे। सो, विषय अपना how to write the paper, that is the new exam question paper pattern will be held in summer 2022। Approximately बहुत सारे बच्चों के जो एग्ज़ाम है वो नेक्स्ट वीक से शुरू होने वाले हैं, 17 से या 20 से एंड सो ऑन। तो इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट अपन डिस्कस करते हैं कि एक्चुअली इसके अंदर क्या बताया गया है जीआर के अंदर। इसका जो पहला पॉइंट है जीआर में कि प्रश्न पत्रिकेमध्ये मुद्रित केलेल्या सूचना नोट रद्द समजण्यात याव्यात। मतलब उदाहरण के लिए, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर दिया है कि सर्व प्रश्न आवश्यक आहे। मतलब ऐसे जो इंस्ट्रक्शन है जो पेपर के शुरू में दिए जाते हैं वो आप लोग ऐसा कंसिडर करेंगे कि these instructions are cancelled. ऐसा आप समझेंगे इसको कि ये जो इंस्ट्रक्शन है, जैसा और है, अथवा है, क्यों है, ये जो इंस्ट्रक्शन है इनको आप कैंसल समझेंगे। These instruction should be considered as a cancel, ऐसा इसके पहले जीआर के पॉइंट के अंदर दिया है। दूसरा पॉइंट है परीक्षार्थ्यांनी प्रश्नपत्रिकेवर नमूद असलेल्या एकूण गुणांचे मीन्स मॅक्सिमम मार्क्स कोणतेही प्रश्न सोडवायचे आहेत। मतलब यहाँ पर एक बात, एक बहुत ही मेन बात दी हुई है, कोणतेही मतलब आप कोई भी इसके अंदर 80 मार्क्स के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी, कोई भी मतलब उसके अंदर ये भी हो सकता है कि आप ऊपर के भी क्वेश्चन सॉल्व करें, मीन्स आइदर के भी और, और के भी, तो आप कोई भी इसमें से 80 मार्क्स के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। आगे यहाँ पर बताया हुआ है कि अथवा और किंवा वगळून 80 गुणांचा वर प्रश्न होत असतील अशा वेळी परीक्षा विद्यार्थ्यांनी कोणतेही एटी गुणांचे प्रश्न सोडवावेत। मतलब सपोज आपका पेपर अगर 150 मार्क का या 160 मार्क का हो रहा है, जनरली 160 मार्क्स के पेपर बीएससी के स्टूडेंट्स के लिए आते हैं, तो वो सिचुएशन में ये टोटल पूरा का पूरा पेपर तो 160 मार्क का हो रहा है, तो आपको 160 मार्क का नहीं करना है, आपको उसमें से सिर्फ ओनली एंड ओनली 80 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है। अब सपोज आप पूछेंगे कि सर क्वेश्चन नंबर वन के बारे में बात करो, क्वेश्चन नंबर वन के अंदर ऑप्शन है ए बी सी, देन उसको आता है आइदर, फिर नीचे रहता है पी क्यू आर। तो अब आप आइदर को भूल जाओ, आप आइदर को और को भूल जाओ, सीधा देखो तो आपको क्वेश्चन नंबर वन के अंदर टोटल छः क्वेश्चन दिखते हैं, तो आपको कौन सा क्वेश्चन उसमें से अच्छा आता है आप उसको सॉल्व करो। मतलब सपोज क्वेश्चन नंबर वन के अंदर ए बी सी है ना, वो बारह मार्क्स का है, पी क्यू आर वो बारह मार्क्स का है, तो आप चाहे तो बारह और बारह मतलब चौबीस मार्क्स एक यूनिट पर सॉल्व कर सकते हैं। ऐसा ऐसा आपको क्या करना है, पूरे पेपर में से टोटल केवल केवल 80 मार्क्स के क्वेश्चन पेपर को आप चूज कर सकते हैं। इन केस अगर कोई स्टूडेंट ये बोले कि सर मैं 80 मार्क्स से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करके आया, या अगर उसने 80 मार्क्स से ज़्यादा सॉल्व कर लिया तो उसके लिए क्या है, तो उसके लिए उन्होंने कन्वर्शन दिया है। मतलब सपोज किसी स्टूडेंट ने 90 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया है तो 90 में से उसको जितने मार्क्स मिलेंगे, 90 में से उसको जितने मार्क्स मिलेंगे, सपोज उसको 90 में से 45 मार्क्स मिले, मतलब 50% उसको मार्क मिले, तो उसको फिर 80 में से कितने मार्क्स मिलेंगे, इस टाइप का इसमें कैलकुलेशन है। आई होप आपको अच्छी तरह से ये दो मेन पॉइंट समझ में आ रहे होंगे कि पहली बात तो ये इसके अंदर कि आइदर और ऐसा ये कोई भी जो पॉइंट है ये आपको कैंसिल कंसिडर करके चलना है, बराबर है। मतलब आप बिंदास पेपर सॉल्व कर सकते हैं पुराने ही जैसा, मतलब 2019 के पहले जिस टाइप का क्वेश्चन पेपर पैटर्न रहता था, मतलब उसमें जितने क्वेश्चन सॉल्व करना रहता था 80 मार्क्स के लिए, ऊपर बच्चे करते थे तीन क्वेश्चन आइदर और में के तीन क्वेश्चन करते थे। तो अभी आपके पास क्या चॉइस है कि आप आइदर और को भूल जाओ, सीधा सीधा आपको जो जो क्वेश्चन अच्छे लगते हैं वो कोई भी एनी अस्सी मार्क्स के क्वेश्चन आप चूज कर लो, बराबर है। अभी आपकी पर्सनल चॉइस है कि हो सकता है अगर आपकी इच्छा रहेंगी तो ज़्यादा मार्क्स के सॉल्व करो, लेकिन मेरा पर्सनल सजेशन तो ये है कि आप केवल 80 मार्क्स के क्वेश्चन को सॉल्व करो, सो that 80 में से आपको जितने मार्क्स मिल रहे हैं वो आसानी से आपको मार्क्स मिल जाएंगे। 80 से अगर किसी ने कम किया तो इट्स ओके, जितने मार्क्स उसको मिले उतने मार्क्स मिल जाएंगे। बट अगर उसने मैक्सिमम मार्क्स मतलब 90 में से सॉल्व किया या 100 में से सॉल्व किया, उसके बाद चॉइस है कि वो 160 तक सॉल्व कर सकता है। लेकिन एक बात याद रखना कि आप जितने भी मार्क्स का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आपको उसका कन्वर्शन का फैक्टर से गुजरना पड़ेगा, बराबर है। सपोज आपने 100 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर लिया और 100 में से आपको 50 मार्क मिले, बराबर, मतलब आपको फिर बात वही हो जा रही है कि 80 में से आपको 40 मार्क मिलेंगे, ठीक है। लास्ट जीआर का पॉइंट ये है कि हर एक हर एक एक घंटे के लिए आपको 15 मिनट एक्स्ट्रा दिए जाएंगे, मतलब टोटल तीन घंटे में आपको 45 मिनट एक्स्ट्रा होंगे। इन एडिशन टू जो डिफरेंटली एबल स्टूडेंट्स है, मतलब दिव्यांग विद्यार्थी है, उनके लिए भी कुछ एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा, ठीक है। तो ये था जीआर।
आप इसके एक एक पॉइंट को अच्छे से पढ़ सकते हैं। सभी ग्रुप पर ऑलमोस्ट ये जी आर अवेलेबल है और ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होती। उसके अंदर दो तीन ही मेन पॉइंट है। एक तो आइदर और की बात आपको कंसिडर नहीं करना है, पहली बात कोई भी इंस्ट्रक्शन कंसिडर नहीं करना है। और दूसरी बात, अगर आपकी इच्छा है कि आप 80 मार्क्स से ज़्यादा सॉल्व कर सके तो इच्छा है तो ठीक है सॉल्व करना, लेकिन एक बात याद रखना कि उसका कन्वर्शन होगा और वो आपको 80 में से करके देंगे, ठीक है। सो थैंक यू. अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले। Apna chemistry by Wajid sir. Thank you.
तो मैथमेटिकल डिजिट से मैं आपको समझाता हूँ कि कैलकुलेशन कैसा रहेगा। सपोज किसी बच्चे ने 80 या 80 से कम मार्क्स को सॉल्व किया तो उसको 80 में से मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। सपोज 80 में से किसी को 60 मिले तो 60, 50 मिले तो 50, इसमें कोई चेंज नहीं रहेगा। लेकिन सपोज किसी ने 90 मार्क्स का पेपर सॉल्व किया और उसको 90 में से 45 मार्क्स मिले तो ये हो जाता है टोटल 50%। गॉट it? कितना हो रहा है? 50%। अब अगर 90 में से 45 मिले तो 80 में से कितने मार्क्स मिलेंगे आप खुद समझ सकते हैं, उसको 80 में से ओनली 40 मार्क्स मिलेंगे, ठीक है ना। सपोज कोई और डेयरिंग करता है और 100 मार्क्स का पेपर सॉल्व करता है, ओके, और 100 में से उसको 60 मार्क्स मिलते हैं, तो देखते हैं उसको 80 में से कितने मार्क्स मिलते हैं। कैलकुलेशन करते हैं, 60 मार्क्स मिले 100 में से, देयरफॉर 80 में से कितने, कैलकुलेशन हो रहा है देखो, और ये हो जाता है total, total only and only 48 marks, ठीक है। आई होप समझ में आया होगा।